Hey guys, welcome to StudyIQ. Now recently एक कंट्री बहुत हद तक न्यूज़ में है, Barbados. इस कंट्री ने ओपनली ये कहा है कि ये रिमूव करेंगे Queen Elizabeth को as the head of state. अब इसका मतलब क्या है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। So a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, Google Play Store पे जाओ, डाउनलोड करो यहाँ पर StudyIQ एजुकेशन ऐप, और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं हमारा flagship UPSC कोर्स, जिसके लिए EMI ऑप्शन अवेलेबल है। Do not forget to subscribe to our channel and press the bell icon. अब ये टॉपिक बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर तरीके से आपको समझाता हूँ। पहली बात तो यहाँ पर आप देखोगे मैप में दो देश हैं, बड़े देश, एक है इंडिया और दूसरा ऑस्ट्रेलिया। दोनों कंट्रीज़ में काफ़ी सिमिलैरिटीज़ भी हैं। इंडिया भी एक टाइम पर ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट था, ऑस्ट्रेलिया भी एक टाइम पे ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट था, मगर आज के समय दोनों इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ हैं और दोनों कंट्रीज़ डेमोक्रेसीज हैं। मगर दोनों कंट्रीज़ फंडामेंटली अलग तरीके से बिल्ट हैं। दोनों के जो नाम हैं ये भी काफ़ी डिस्टिंक्ट है। यहाँ पे आप अगर नोटिस करोगे तो इंडिया का जो ऑफिशियल नाम है ये है Republic of India, whereas Australia का जो ऑफिशियल नाम है ये रिपब्लिक ऑफ ऑस्ट्रेलिया नहीं है, it is the Commonwealth of Australia. इसका रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि इंडिया में हम लोग क्वीन ऑफ इंग्लैंड मतलब कि एलिजाबेथ द सेकेंड को head of state नहीं मानते हमारे देश का। हमारे देश का head of state कौन है? The president of India. मगर सिंस ऑस्ट्रेलिया मानता है कि क्वीन ऑफ इंग्लैंड इनकी head of state है, तो ये लोग खुद को कहते हैं द कॉमनवेल्थ ऑफ ऑस्ट्रेलिया। और बिल्कुल यहाँ पे आप ठीक समझ रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया में कोई प्रेसिडेंट की पोस्ट नहीं है। Queen of England by default इनकी प्रेसिडेंट या फिर आप कह लीजिए इनकी head of state है। ठीक है, this is very important. Australia में जब भी क्वीन ऑफ इंग्लैंड जाती है तो उनके लिए एक बहुत ही बड़ा इवेंट होता है, काफ़ी भव्य उनका वेलकम करते हैं, क्योंकि उनकी तरफ से आप अगर देखो तो उनका head of state आ रहा है इन देयर कंट्री। अब इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करता हूँ। आप सबको पता होगा कि एक इंटरनेशनल ग्रुप है कॉमनवेल्थ नेशंस का, और हर चार साल में कॉमनवेल्थ गेम्स भी होती हैं, जिसको हम काफ़ी बार कहते हैं मिनी ओलंपिक्स। नाउ जो कॉमनवेल्थ गेम्स हैं ये उन कंट्रीज़ के बीच में होती है जो एक टाइम पर ब्रिटिश एम्पायर के अंडर थे, जैसे कि India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, South Africa, Canada, जी हाँ कनाडा भी, उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, कई अफ्रीकन कंट्रीज़, कैरेबियन कंट्रीज़। हालांकि कई देश हैं जो एक टाइम पर ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट थे, मगर आज के समय वो ब्रिटिश एम्पायर की किसी भी याद से कोई कनेक्शन रखना नहीं चाहते। तो फॉर एग्जांपल म्यांमार है, म्यांमार ब्रिटिश एम्पायर का पार्ट था, मगर म्यांमार कॉमनवेल्थ का पार्ट नहीं है। So India Commonwealth of Nations का पार्ट तो है, मगर कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस में एक और ग्रुप आता है, ये है कॉमनवेल्थ रेल्म। इसमें अभी के लिए सोलह देश हैं। इंडिया कॉमनवेल्थ रेल्म में नहीं आता, कॉमनवेल्थ रेल्म में जो देश आते हैं वो मानते हैं कि क्वीन ऑफ इंग्लैंड उनकी head of state हैं। इसमें ये सब देश हैं। कनाडा, जी हाँ, कनाडा भी ऑस्ट्रेलिया की तरह है, यहाँ पे आपको प्रेसिडेंट नहीं मिलेगा, इनका head of state ये मानते हैं Queen Elizabeth को। सिमिलरली आपको दिखेगा न्यूजीलैंड, उसके अलावा बहामास, Barbados जिसकी हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, उसके अलावा कई और देश हैं यहाँ पर, बहुत ही छोटे देश हैं, सेंट लूसिया, उसके अलावा सोलोमन आइलैंड्स और सेंट विंसेंट, ज़्यादातर कैरेबियन कंट्रीज़ या फिर कुछ देश हैं जो आपको मिलेंगे अफ्रीका में। तो अभी के लिए जो ये 16 देश हैं इसमें से एक देश कम हो जाएगा 2021 में, क्योंकि Barbados ने ये कहा है कॉमनवेल्थ ऑफ Barbados नहीं रहेंगे, ये बहुत ही जल्दी इंडिया की तरह बन जाएंगे रिपब्लिक ऑफ Barbados. ना इसका रीज़न क्या है, क्या ये नाराज़ हैं इंग्लैंड से? नहीं, देखिए ऐसा कुछ नहीं है, नाराज़गी कुछ नहीं है, रिलेशंस काफ़ी हद तक नॉर्मल है, मगर हर कंट्री चाहती है कि इवेंचुअली जो उनका पास्ट था, बहुत ही ख़राब अतीत, जहाँ पे इनको स्लेव्स की तरह ट्रीट किया गया, उससे ये आगे बढ़े और खुद अपना head of state चुने। और इसलिए Barbados की गवर्नमेंट ने ये कहा है time has come to fully leave our colonial past behind. और ये लोग ये करेंगे नवंबर 2021 में, जब ये सेलिब्रेट कर रहे होंगे अपनी fifty fifth anniversary of independence from Britain. इनकी जो प्रधानमंत्री है मिया मॉटली, इन्होंने ये कहा है कि ये एक स्टेटमेंट ऑफ कॉन्फिडेंस है कि हम आज के समय एक्सेप्ट कर रहे हैं खुद को as a nation and we will become Republic of Barbados. और इसलिए आज के समय आप लोग ऐसे आर्टिकल्स देख रहे हैं ऑनलाइन कि Barbados plans to become a republic and drop Queen Elizabeth the second as head of state. और Barbados जो ये कर रहा है ऐसा नहीं है कि एक बहुत ही रेवोल्यूशनरी स्टेप है। अगर हम बात करें कैरेबियन कंट्रीज़ की, क्योंकि Barbados भी अपने आप में एक कैरेबियन देश है, तो इससे पहले बहुत से कैरेबियाई कंट्री कॉमनवेल्थ रेल्म से बाहर निकल चुके हैं और आज के समय वहाँ पर head of state Queen Elizabeth नहीं है, उनका खुद का एक प्रेसिडेंट है। फॉर एग्जाम्पल 1970 में गुयाना ने क्विट कर दिया था ये कॉमनवेल्थ रेल्म। उसके बाद आप अगर देखो तो 1976 में त्रिनिदाद और टोबैगो, ये भी एक देश है, इसने भी क्विट कर दिया था रेल्म। और उसके बाद 1978 में डोमिनिका भी एक रिपब्लिक बना था। तो Barbados जो कर रहा है ये कोई न्यू स्टेप नहीं है, इससे पहले बहुत से देश ऐसा कर चुके हैं। हाँ, ये बिल्कुल है कि आज के समय कॉमनवेल्थ ऑफ रेल्म काफ़ी हद तक सिकुड़ रहा है और मोस्ट प्रोबेबली आने वाले 10 साल में यहाँ पर कई कंट्रीज और कम हो जाएंगी and they will become republics. Now Barbados है कहाँ पर, एक बार बड़े मैप पे देख लो to get proper conceptual clarity. So यहाँ पे आप देखोगे ये है एशिया, और अगर हम यहाँ पे जूम इन करें टू द कैरेबियन तो यहाँ पे आप देख पाओगे ये है Barbados. Alright, this is Barbados. बहुत ही छोटा सा देश है। इस देश की आबादी है करीब 2,70,000। जी हाँ, पूरे देश की आबादी 3 लाख से भी कम है। और ये आप देख पाएंगे, ये आपको मिलेगा अटलांटिक ओशन के करीब। ये जो ओशन है बिटवीन अमेरिकास और यूरोप, ये कौन सा है? This is Atlantic Ocean. और ये जो देश यहाँ पे आपको सारे दिख रहे हैं ना, Barbados, उसके अलावा यहाँ पे अगर मैं बॉर्डर्स ऑन करूँ ये तो ये त्रिनिदाद और टोबैगो, उसके अलावा सेंट लूसिया, डोमिनिका, ये सब देश हैं कैरेबियन कंट्रीज़, ठीक है। यहाँ से एक टीम निकलती है cricket team, the West Indies. West Indies कोई देश नहीं है, अपने आप में कोई कंट्रीज़ का यूनियन नहीं है, बस क्रिकेट टीम इकट्ठा यहाँ पे आती है। इसका रीज़न बहुत ही सिंपल है, ये सब देश बहुत ही छोटे हैं और इकट्ठा ये काफ़ी एक अच्छी टीम बना लेते हैं। सो इसलिए क्रिकेट टीम के मामले में यहाँ पे बहुत से देश इकट्ठा हो जाते हैं, बट ओवरऑल वेस्ट इंडीज़ नाम का कोई देश है नहीं। और जो करेंसी लोग इस्तेमाल करते हैं इस देश में, इट इज़ बारबेडियन डॉलर। और इनकी जो कैपिटल है ये है Bridgetown. These are very important details आपसे exam में पूछ सकते हैं, क्योंकि Barbados काफ़ी न्यूज़ में रहेगा थ्रू आउट 2020 एंड 2021। और अगर हम बात करें फेमस पर्सन्स की, तो Barbados से बहुत सारे, अ, क्रिकेटर्स निकले हैं। फॉर एग्जांपल जेसन होल्डर, जो आज के समय कैप्टन है इनकी टेस्ट क्रिकेट टीम के, ही इज़ फ्रॉम Barbados. उसके अलावा Shai Hope, Carlos Brathwaite, Kemar Roach, ये सब प्लेयर्स आईपीएल में भी खेलते हैं, दे आर फेमस क्रिकेटर्स, तो ये सब भी हैं Barbados से। सो ये है complete analysis of this topic. Thanks for listening and as always God bless you all.